So hello friends, welcome to the video. Work completion है कुछ सवाल हम लोग पिछली क्लास में कर चुके हैं, उससे कुछ और बहुत ज़रूरी सवाल बचे हैं that we have to complete, जो रिसेंटली कैट में आए थे। कुछ सवाल में थोड़े कॉम्प्लिकेशंस भी हैं, how to approach that. So for that approach it's a very important class. उसके अलावा जो salary कॉन्सेप्ट होता है, salary कैसे डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए, उसकी बात भी करेंगे। चलिए तो बचे सवाल पहले कर लें। बढ़िया सवाल है, वेरी इंपॉर्टेंट, और रिसेंट कैट का ट्रेंड थोड़ा इंडिकेट करते हैं तो उस कारण से भी काफ़ी ज़रूरी हो जाते हैं। ये 2018 का सवाल पॉज कर रहा हूँ, पहले आप मतलब आप पॉज करके ट्राई कर लेना, अटेम्प्ट सीरियसली, देखो आंसर आ रहा है या ना, फिर आप सोल्यूशन देखिएगा। ठीक, चलिए मैं सॉल्व करता हूँ। So when they work alone, B needs 25% more time to finish a job than A does. Uh, these two finish the job in 13 days in the following manner. तो 13 डेज में हो रहा है, पैटर्न देख लो। A works till half the job is done, उसके बाद ए और बी ने साथ में 4 डेज काम किया और फिर बी ने अकेले काम किया रिमेनिंग 5% पूरा करने के लिए। हमें निकालना है कि बी अलोन कितने टाइम में जॉब खत्म करता है। अब देखिए, अ, 25% मोर मतलब अगर आप ए के टाइम को 4x मान लीजिए तो बी का टाइम कितना हो जाएगा 5x। सिंपल सा अजम्पशन, 1.25 टाइम्स। ठीक है, तो हमने 4x और 5x मान लिया इनके टाइम को। अब ध्यान दीजिएगा, आधा काम ए ने अकेले किया मतलब 50% और बी ने 5% अकेले किया, 55% ये लोग अकेले अकेले टाइप्स कर रहे हैं। साथ में ये लोग 45% काम करते हैं। अगर साथ में वर्किंग की बात करी जाए तो कंबाइंड वर्किंग में ये लोग 45% काम 4 दिन में कर देते हैं। तो साथ में काम करने पर पूरा काम कंप्लीट करने के डेज यहां से मिलेंगे आपको। Four upon forty, unitary method लगा दो, four upon forty five into hundred कर दीजिए। ठीक है, क्लियर। तो कितना आ गया ये, अ, eighty by nine, eighty by nine, clear है। 5 से कैंसिल किया तो एटी बाय नाइन आ गया। तो अगर दोनों लोग साथ में काम करेंगे तो इनको टाइम कितना लगना है, eighty by nine days obviously. अब यहां से हमको एक्स मिल जाएगा, तो हमको एक्चुअली निकालना है फाइव एक्स। ठीक, चलिए अगर वर्क को 1 मान लेते हैं तो एक दिन में कितना काम होता है, ए के मतलब ए का रेट कितना आ जाएगा one by four x, B का रेट आ जाएगा one by five x, add कर दीजिए। ठीक है, तो इनके कंबाइंड डेज भी निकल के आ चुके हैं पूरा काम करने में, तो कंबाइंड रेट कितना हो जाएगा, वर्क अपॉन दिस। भाई ये क्या है बताओ मुझे, ये डेज आ गए आपके, भाई one by day, one by day किए तो आपको इंडिविजुअल रेट मिलके आपने ऐड कर दिया क्योंकि साथ में काम करवाना है। टोटल काम करने पर, साथ में काम करने पर पूरा काम जितने डेज में होता है वो आपके सामने है, तो रेट भी निकल आएगा। वन बाय दिस कर दो तो नाइन बाई एटी हो गया। क्लियर, ये डेज आए हैं पर आपकी इक्वेशन रेट में बनती है, तो वन अपॉन दिस करना जरूरी है, ये बात मैं समझा रहा था। ठीक है, इसलिए हमारा ध्यान हर समय उस टाइम पे था कि जब ये लोग साथ में काम करेंगे तो इन्हें 100% में टाइम कितना लगता है, इसलिए मैंने उस यहाँ पे इन 4 डेज पे कॉन्सेंट्रेट किया था। चलो सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे ट्वेंटी एक्स नीचे एलसीएम लिया, ऊपर फाइव प्लस फोर नाइन हमारा आ गया, ये है नाइन बाय एटी, तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाती है, फोर। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है। X फोर आ चुका है और हमें चाहिए ये वाला फाइव एक्स, बी का अकेले पूछा है ना, तो the answer is twenty days. अगर ए पूछता तो आप सिक्सटीन आंसर बोल देते, ऑप्शन में वो भी है, पर हमें तो ट्वेंटी से मतलब है, आंसर आ गया। सिंपल है या नहीं? ठीक है, क्लियर। हाँ, अब देखो आपको उलझाने के लिए उसने कितना घुमाया है यहाँ पे। अगर हम इसमें उलझ गए कि हाफ कितना होगा, फाइव परसेंट, हमें तो सिर्फ टुगेदर वाला उस डेटा से मतलब था, तो काम आराम से यहाँ पे हो गया। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? ठीक है, तो ट्वेंटी आंसर आ गया। ए का पूछा तो सिक्सटीन आंसर बोल देते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी आंसर है। आगे चलते हैं। Anil can alone do a work in twenty days, Sunil, Sunil अकेले करता है फोर्टी डेज में। अब यहाँ पे पहले काम करते हैं, वर्क को हम फोर्टी मान लेते हैं तो इनके रेट आ जाएंगे। अनिल का रेट और सुनील का रेट कितना आ जाएगा, uh, इसका टू, इसका वन। अब ध्यान दीजिए, अनिल ने स्टार्ट किया और तीन दिन अकेले काम किया, तीन दिन मतलब छह यूनिट काम इसने कर लिया। ठीक, again after few more days Bimal join करता है और साथ में काम पूरा करते हैं। बिमल के रेट की बात नहीं हुई, पर एक बात बोली गई है कि बिमल टोटल का टेन परसेंट काम करता है, फोर्टी का टेन परसेंट फोर होता है, तो ये चार काम किसने कर दिया, बिमल ने। ये अकेले अनिल ने किया था पहले तीन दिनों में, बिमल ने कर दिया, दस काम हो चुका है, हमें सिर्फ रिमेनिंग थर्टी से मतलब है। ये थर्टी काम, अब आप जानते हैं कि भाई तीन दिन बाद सुनील ने ज्वाइन किया अनिल को, तो और बिमल का काम तो आप हटा ही चुके हैं, तो अनिल और सुनील मिलके थर्टी काम कितना टाइम लेंगे उसके लिए आप थर्टी अपॉन कितना करो, साथ में काम करें टू प्लस वन थ्री कर दो, टेन डेज। आंसर क्या है बताइए। दस में ये तीन दिन ऐड करना मत भूलना, थर्टीन आंसर बनेगा। बिमल का टेन परसेंट काम तो इसी में इंक्लूड हो चुका है, तो टेन वाली सिली मिस्टेक मत करना, वैसे टेन ऑप्शन में भी नहीं तो अच्छी बात है, थर्टीन आंसर हो गया। तो बिमल का वर्क अलग किया, अनिल के पहले तीन दिन वाला काम अलग कर दिया, बाकी अनिल सुनील मिलके करेंगे, टेन डेज प्लस थ्री करेंगे, थर्टीन आंसर हो गया। आगे चलते हैं, ठीक है। At their usual efficiency A and B together take, uh, complete the task in twelve days. अब ध्यान दीजिएगा यहां पर ट्वेल्व और नाइन डेज की बात हो रही है, तो एक तो एक काम करते हैं, अ, ए और बी की एफिशिएंसी मतलब एक दिन में कितना काम कर रहे हो उसको एक्स और वाई मान लेते हैं। ट्वेल्व नाइन एलसीएम हो जाएगा कितना, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स, ठीक है। तो थर्टी सिक्स को हम लोग क्या मान लेते हैं यहाँ पे, टोटल वर्क। अब ध्यान दीजिए, अगर ए काम कर रहा है, अगर साथ में काम कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा एक्स प्लस वाई, आप थर्टी सिक्स में अपॉइंट ट्वेल्व करो थ्री आ जाएगा। पर अगर ए की एफिशिएंसी हाफ कर दिया आपने और बी की थ्राइस कर दी, थ्री वाई कर दिया आपने, तो नाइन डेज लग रहे हैं, तो मतलब थर्टी सिक्स बाई नाइन ये हो गया फोर, ठीक है। अब यहाँ पे ये निकालना है कि अगर ए अकेले काम कर रहा था तो कितना टाइम लगता, तो हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है बेसिकली, तो वाई एलिमिनेट कर दो, ऊपर को इंटू थ्री करो, Three x plus three y equal to nine, दोनों को माइनस करो तो कितना आ जाएगा, five x by two equal to five आ गया, और x की वैल्यू कितनी आ रही है, टू आ रही है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे ये टू आ गया, अगर x अकेले काम कर रहा होता उसे टाइम कितना लगता, थर्टी सिक्स बाय टू करिए, टोटल Work थर्टी सिक्स, ए का रेट टू आ गया, थर्टी सिक्स बाय टू करिए तो आपका एटीन और यूनिट है डेज में वर्क कंप्लीट हो जाएगा। C option is the answer, ठीक है। अगर बी का पूछता तो आप y की वैल्यू निकालना चाहते वो भी आराम से आ जाती, ठीक है, वो तो और आराम से आती क्योंकि आप x बाई टू को x कर देते तो बड़े सिंपल तरीके से उसमें फ्रैक्शन की जरूरत भी नहीं पड़ती, ठीक। तो 18 डेज इज द आंसर। अगले सवाल पे चलते हैं, बस एक दो सवाल और है। आ, हाँ, इसके बाद ये और फिर salary वाला एक सवाल है, ये cat 2020 का सवाल, ध्यान से देखिएगा। John takes twice as much time as Jack to finish the work. उसके बाद ये लोग Jack and Jim together take one third of the time to finish as compare to John alone. अब ये सब बातें हो रही हैं, काम करते हैं just to avoid any confusion. John, Jack और जिम, बार बार डाउट्स ना हो क्योंकि अगर आप अजम्पशन टाइम में लोगे तो आपको रेट निकालने के लिए बार बार वन अपॉन करना पड़ेगा, तो अपन रेट में ही या एफिशिएंसी में ही अजम्पशन ले लेते हैं, बाद में वन अपॉन करके डेज का आंसर भी निकाल लेंगे, ठीक है। जॉन को जैक से डबल टाइम लगता है, ठीक है, मतलब कि यहां पर जॉन को टाइम डबल लग रहा है, मतलब एफिशिएंसी आधी हो जाएगी, ठीक है। तो अगर जॉन की एफिशिएंसी एक्स है तो जैक की टू एक्स हो जाएगी, इसमें कोई डाउट तो नहीं है, ठीक। भाई जॉन को टाइम लग रहा है डबल तो एफिशिएंसी आधी होगी, तो एक्स और टू एक्स मान लिया। आगे चलते हैं, जिम की वैल्यू पता नहीं, इसको अल्फा मान लेते हैं, इसकी एफिशिएंसी। जैक एंड जिम जब साथ में काम करते हैं, जैक एंड जिम मतलब टू एक्स प्लस अल्फा, तो इनको वन थर्ड टाइम लगता है as compare to John alone. अगर जॉन अलोन से टाइम वन थर्ड लग रहा है मतलब इनकी एफिशिएंसी थ्री टाइम्स होगी। अगर टाइम वन थर्ड है तो एफिशिएंसी थ्री टाइम्स हो जाएगी, तो थ्री टाइम्स जॉन की एफिशिएंसी मतलब थ्री एक्स, अल्फा एक्स आ गया, यही चाहिए था हमको, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू निकालते हैं, उसके लिए एक और रिलेशन दे रखा है। तो पहले तो जिम की एफिशिएंसी बाकी दोनों के टर्म में निकालनी थी, अब वैल्यू के लिए उसने एक और रिलेशन दे रखा है। तो हर चीज सिस्टमेटिकली मूव होती जाती है, बस थोड़ा हिम्मत रखिए और प्रोसेस में आगे बढ़ते चलिए, इक्वेशन बनाते चलिए। Moreover, in order to finish the work, John takes three more days as compared, मतलब more than taken by three of them working together. अब ध्यान रखिएगा, अब उसने डे के एंगल से बात करी है और क्योंकि थ्री मोर बोला है, भाई थ्री टाइम्स बोलता तो अपन वन थर्ड कर देते हैं, मोर में फिर अपन यू नो अपन को डेज में क्वेश्चन कन्वर्ट करनी पड़ेगी, कर लेते हैं।
Work को वन मान लिया जाए, ठीक। जॉन अकेला टाइम कितना लेता है? वन बाय एक्स, और ये लोग साथ में कितना टाइम लेते हैं? कंबाइंड एफिशिएंसी फोर एक्स है, तो टाइम लगा one by four x. John को अकेले तीन दिन ज्यादा लगते हैं, मतलब इसमें प्लस थ्री करोगे तब आपको मिलेगा जॉन का टाइम, यहां से एक्स आ जाएगा। तो इधर लाओ इस चीज को तो कितना आ जाएगा? One minus one by four मतलब थ्री बाय फोर, नीचे एक्स है और ये थ्री है, तो यहां से एक्स की वैल्यू आती है वन बाय फोर, ठीक, क्लियर। अब क्या पूछ रहा है? जिम का अकेले का टाइम, जिम का इंडिविजुअल रेट या एफिशिएंसी आ चुकी है वन बाय फोर, टाइम निकाल दो। Work वन है, एफिशिएंसी वन बाय फोर आ चुकी है, तो फोर डेज में काम खत्म, डन, ठीक है। रेट अज्यूम करे थे उसकी वैल्यू वन बाय फोर आ गई, टाइम पूछा है तो वन अपॉन कर दिया उसको, तो फोर डेज आंसर आ गया। कितना सिंपल। पर उसने कंफ्यूज करने का बहुत प्रयास किया, पर आपके दिमाग में होना चाहिए कि जिम की वैल्यू के लिए एक्स के टर्म में हम पहली इक्वेशन का इस्तेमाल करते हैं, फिर उस एक्स की वैल्यू के लिए ही दूसरी का इस्तेमाल करते हैं इक्वेशन का, और फिर अल्टीमेट आंसर तो जिसका भी पूछेगा वो निकाल देंगे, क्योंकि एक बार एक्स आ गया फिर तो all the three answers are available to us. Jim का पूछा तो अपन ने आंसर कर दिया। तो देख रहे हो आप, Work Completion वाले सवाल में उलझाता है, पर आपको उलझना नहीं है, आराम से सिस्टमेटिकली करना हो जाएगा। Approach is very very important, confuse मत होना। एमडीएच पैटर्न का एक सवाल है, मतलब कि इतना काम इतने लोगों ने कर दिया है तो बचा हुआ काम, उस तरह के जो सवाल होते हैं ना, तो वैसे तो एमडीएच वाला क्वेश्चन मैं करवा चुका हूं, पैटर्न कवर हो चुका है एमडीएच वाला, कुछ क्वेश्चन भी कराए थे। एक सवाल मुझे और मिला जो पिछले साल ही आया था, तो मैं कहा सॉल्व कर लेते हैं। कॉन्ट्रैक्टर को 6 किलोमीटर रोड बनानी थी और 200 दिन का एस्टिमेट था, 140% एम्प्लॉय करे। 60 डेज के बाद 1.5 किलोमीटर बनी रोड, अब उसे बाकी बचे हुए टाइम में कितने लोग एक्स्ट्रा एम्प्लॉय करने पड़ेंगे ताकि काम टाइम पे पूरा हो जाए। अब दो पार्ट्स में Work तोड़ते हैं। आप जानते हैं कभी भी दो सेगमेंट में Work होता है तो W by M D H हर समय सेम होता है। W कितना है? 1.5 रोड। मैन कितने हैं? 140, 140 मैन। दिन कितने लग गए आपको? 60 डेज। आवर्स की बात नहीं करिए, छोड़ दो। अगले हिस्से में कितना Work बचा हुआ है? 4.5 Work बचा हुआ है, ठीक है। मैन कितने हैं पता नहीं हमको, अब मैन का नंबर ही तो बढ़ाना है, ठीक है। डेज कितने हैं? 60 गए, 140 बचे हैं, 200 दिन में काम पूरा करना है ऑन टाइम, तो 140 कर दो। सॉल्व करते हैं, ये तो 3 टाइम्स आ गया, ये कैंसिल हो गया, तो एम का नंबर आ गया 180। 180 मैन होने चाहिए, 140 पहले से हैं, आपको सिर्फ एडिशनल वाले बताने हैं, 40 मैन और ले, काम खत्म। प्लीज 180 आंसर मार्क मत कर देना, एक्स्ट्रा मैन सिर्फ 40 चाहिए हमको, बी केयरफुल। चलिए 2 मिनट और दीजिए मुझे, salary की बात कर लूं पूरी, बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट होता है। देखिए फ्रेंड्स, आपको फॉर एग्जांपल एक बार समझिएगा, एक रेशियो टाइम का होता है, जैसे अगर मैं अकेले वर्क कर रहा हूं तो मुझे टेन डेज लगते हैं, आप अकेले वर्क कर रहे हैं तो आपको ट्वेंटी डेज लगते हैं, इस तरह से। हमें जितना समय लग रहा है वर्क करने में उस रेशियो में salary नहीं बढ़ती, salary बढ़ती है हमारे एफिशिएंसी के रेट में। कैसे? अब यहां पे टाइम का रेशियो कितना है, वन बाय टू, ठीक है। आपको अकेले दस दिन लग रहे हैं, मुझे अकेले ट्वेंटी डेज लग रहे हैं, हमारी एफिशिएंसी का ratio two is to one होगा। अब आप ही बताओ फ्रेंड्स, salary कैसे बढ़नी चाहिए? जो इंसान कम समय ले रहा है, मतलब ज्यादा काम करेगा साथ में काम करने पर, उसे salary ज्यादा मिलनी चाहिए। तो इतनी बात ध्यान रखना, salary बढ़ती है टाइम के रेशियो में नहीं, किसके रेशियो में बढ़ती है? एफिशिएंसी या रेट ऑफ Work के रेशियो में। तो मान लीजिए अकेले इंसान तीन लोग काम कर रहे हैं, इसको लगते हैं दस दिन, इसको लगते हैं बीस दिन, इसको लगते हैं तीस दिन। One is to two is to three, ये टाइम का रेशियो हुआ। salary ऐसे मत बांटना, salary रेट के रेशियो में बढ़ती है, और रेट का रेशियो निकालने के लिए फ्रेंड्स थ्री टू वन मत बोल देना, इंडिविजुअली रेसिप्रोकल लो, क्योंकि rate is inversely proportional to time. Individually करना, पूरा ऐसे मत पलट देना, one by one is to one by two is to one by three करना। अब इंटीग्रल में कन्वर्ट करने के लिए रेशियो, अ, एलसीएम ले लेना, सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स थ्री और टू। तो प्लीज वन टू थ्री का थ्री टू वन मत कर देना। वन इज टू टू को आप दो में टू इज टू वन बोल सकते हो, पर तीन में ऐसे नहीं पलट देते हम लोग। हम पहले इंडिविजुअल रेसिप्रोकल लेते हैं, अगर हमें टाइम का रेशियो दिया है तो रेट का रेशियो या एफिशिएंसी का रेशियो निकालने के लिए इंडिविजुअल रेसिप्रोकल करिए, फिर एलसीएम से मल्टीप्लाई करके आपको नया इंटीग्रल रेशियो मिल जाएगा। ऐसे बांट देना, six plus three plus two, six by eleven, total का सिक्स बाय इलेवन पहले को मिलेगा, थ्री बाय इलेवन दूसरे को और टू बाय इलेवन तीसरे को। इस तरह से काम चलता है। समझ गया? चलिए अब एक और चीज ध्यान रखना, ये तो तब की बातें हैं जब सारे लोग एक साथ काम कर रहे हैं। कई बार पता है क्या होता है, सवाल देखे होंगे आपने, ये पर्सन आया, इसने इतना काम किया, फिर वो चला गया, फिर दूसरा पर्सन आ गया, वो चार दिन काम करा, वो चला गया। जब सब लोग अलग-अलग इंटरवल के लिए काम करते हैं तो कैसे निकालें? तब रेशियो की बात तो कर नहीं सकते। कोई बात नहीं, आप उनका टोटल वर्क डन निकाल लो, पूरे काम में से जितना प्रपोर्शन ऑफ Work इनने किया है पूरी salary का भी उतना प्रपोर्शन इनको मिल जाएगा। तो अगर ये लोग हर समय साथ में सब लोग काम नहीं कर रहे हैं तो टोटल वर्क में से इन्होंने कितना वर्क किया, फिर टोटल वर्क का रेशियो निकाल लेना, उसमें salary बांट देना। एक सवाल करते हैं, अ, अमल कैन कंप्लीट cat 2017 का सवाल, इसे दस दिन लगते हैं, इसे आठ दिन लगते हैं, ठीक है। एंड, uh, ये तीनों लोग चार दिन में काम करते हैं। तो पहले तो एक काम करते हैं, इनका एलसीएम कितना मान लें, फोर्टी मान लेते हैं। तो अमल का रेट आ गया फोर, अ, मतलब रेट ऑफ Work की एफिशिएंसी बोल लीजिए, बिमल के लिए फाइव, साथ में जो आता है इनका चार दिन लगते हैं, तो what is work done per day, मतलब एफिशिएंसी कंबाइंड कितनी है, फोर्टी बाय फोर मतलब ten, four plus five plus x, अगर हम कमल का एफिशिएंसी मानते हैं तो ये टेन के बराबर होना चाहिए। भाई कंबाइंडली चार दिन लग रहे हैं तो चालीस बाय चार, एक दिन में दस काम होना चाहिए, वन आ गया। तो हमारे पास यहाँ पे कमल का भी एफिशिएंसी या रेट ऑफ Work वन आ चुका है। तीनों का एक मिसिंग था, उसके लिए उसने ये बात करी थी, वो भी निकल के आ गया। टोटल पैसे यहाँ पे हजार बांटे जाने हैं, तो हमें ये निकालना है कि, uh, and amount is shared in proportion of their work. देखो आइडियली तो ऐसा ही होता है, जितना काम करोगे उतना पैसा मिलेगा, ठीक। कुछ और रूल रहा तो एक बार क्वेश्चन में पढ़ लेना, अगर कुछ रूल क्वेश्चन में नया दिया हुआ है तो please follow that new rule, ये ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि फिर आप पुराने रूल लगा रहे हो, क्वेश्चन में कुछ नया बोला तो उसको फॉलो करना पड़ेगा। कमल का शेयर निकालना है। अब ये क्या है, टाइम या रेट? ये रेट ही है, ये इनकी एफिशिएंसी ही है, ये डेज नहीं है आपकी, ये एफिशिएंसी है। तो सीधे इनके रेशियो में आप बांट दो। अगर डे होता तो आप रेसिप्रोकल लेते, ये तो सीधे आपने क्या निकाल दिया, वर्क को 40 मान के, ये तो इनका एफिशिएंसी या रेट ही है ना, इन्हीं के रेशियो में निकाल दो। Four plus five plus one ten हो गया, तो four by ten, five by ten और वन बाय टेन का शेयर हो जाएगा। कमल की बात कर रहे हैं तो कमल का वन बाय टेन करो, हजार रुपए बांटने हैं तो आपका आंसर हो गया कितना, hundred rupees. A option is the answer, ठीक है। अगर बात करते हैं अमल की तो इसको मिलते चार सौ रुपए और बिमल के पांच सौ रुपए, कमल के सौ रुपए मिलके बने हजार रुपए। पर हमसे पूछा है कमल का, किसका पूछा गया है प्लीज ध्यान रखना, वरना ऐसा ना हो कि कोई सिली मिस्टेक हो जाए। कमल का शेयर इज हंड्रेड रुपीज, ठीक है फ्रेंड्स। तो टाइम and Work में ट्रिकी टॉपिक्स हमने करे, पहले मतलब काफी कर चुके थे, Work Completion के रह गए थे जो थोड़े ट्रिकी बनते हैं, तो इसलिए दो क्लास में मैंने काफी बढ़िया सवाल करा दिए। अब कॉन्फिडेंस थोड़ा आ रहा होगा, कुछ सवाल ट्रिकी थे फ्रेंड्स, है ना, पर उनको भी कैसे आराम से डील करके हम आंसर तक पहुंच सकते हैं मैंने बता दिया आपको, ठीक है। और salary वाली बात भी कर दी। तो चलिए अब नया टॉपिक शुरू करेंगे अगली क्लास में। Thank you so much for seeing the video. Video like कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा दीजिएगा और ऑनेस्ट फीडबैक्स कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Thank you, have a nice day, take care.